Hello friends, LGR study ITI के यूट्यूब चैनल में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, जैसा कि आप सभी जान रहे हैं कि बिहार आईटीआई का प्रवेश परीक्षा पाँच तारीख रविवार को आप लोगों का होने वाला है। तो अगर आप भी पाँच तारीख को बिहार आईटीआई का प्रवेश परीक्षा देने वाले हैं तो आज का यह वीडियो आप लोगों के लिए काफ़ी ही महत्वपूर्ण होने वाला है, क्योंकि आज के इस वीडियो में हम एग्जाम से संबंधित कुछ ऐसे महत्वपूर्ण जानकारी देने वाले हैं जिसको आपको जान लेना काफ़ी ही महत्वपूर्ण है। हम बताएंगे रिपोर्टिंग टाइम क्या है, सिग्नेचर के बारे में काफ़ी महत्वपूर्ण जानकारी देंगे और डॉक्यूमेंट्स के बारे में भी बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण जानकारी हम आज के इस वीडियो में देने वाले हैं। और साथ ही साथ कुछ ऐसे भी जानकारी देने वाले हैं जो आपके एक्सपीरियंस को बहुत ही अच्छा कर देगा। और ये जानकारी अगर आपके पास नहीं रहता है तो कहीं ना कहीं आप गलती करते हैं और बहुत सारे बच्चे एग्जाम दे करके आते हैं, बताते हैं कि सर ऐसे किए ऐसे किए, हमको ये दिक्कत हो गया, वो दिक्कत हो गया। तो अगर आप भी एग्जाम में कोई भी गलती नहीं करना चाहते हैं तो इस वीडियो को शुरू से अंत तक जरूर देखिएगा, काफ़ी महत्वपूर्ण होगा, कहीं ना कहीं आपके एक्सपीरियंस को बढ़ाने का जो है आज का वीडियो काम करेगा। चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले तो आपके जो admit card पर कुछ महत्वपूर्ण जानकारी दिए गए हैं उसको पहले जानते हैं और उसके बाद में आपको काफ़ी जान, महत्वपूर्ण जानकारी देंगे। तो सबसे पहले समझ लीजिए आप अपने admit card को, एक बच्चे का admit card है, यहाँ पर आपको सबसे पहले जो है बहुत सारे स्टूडेंट पूछ भी रहे थे कि सर रिपोर्टिंग टाइम का मतलब क्या होता है। रिपोर्टिंग टाइम का मतलब है कि आपको इतना बजे एग्ज़ाम सेंटर पर पहुंच जाना है। आपका एग्ज़ाम जैसे होने वाला ग्यारह बजे से, ठीक है। तो यहाँ पर आप देख भी सकते हैं कि आपका एग्ज़ाम जो है वो ग्यारह से लेकर के एक पंद्रह तक चलने वाला है। तो टाइम तो एग्ज़ाम का ये है, लेकिन आपका रिपोर्टिंग टाइम क्या है देख सकते हैं कि रिपोर्टिंग टाइम जो है यहाँ पर आपको दिखाया जा रहा है पाँच नौ दो हज़ार इक्कीस दस ए एम, यानी कि दस बजे आपको वहाँ पर पहुँच जाना है। मैं तो आपको सलाह देना चाहूँगा कि भाई साहब आप नौ बजे ही पहुँच जाइए, क्योंकि बहुत सारा समस्या तो जानते हैं, ट्रैफिक इधर उधर सब कुछ। तो आप नौ बजे पहुँच जाइए, वहाँ पर आपका दस बजे से एंट्री जो है वो चालू हो जाएगा। अब admit card पर काफ़ी महत्वपूर्ण जानकारी दिया गया है, उसको भी एक बार हम लोग जो है जान लेते हैं, क्योंकि बहुत सारे बच्चे समझ नहीं पाते हैं या फिर समझते हैं तो फिर उसको पढ़ते हैं तो उसको दिक्कत आता है। तो चलिए हम आपको इसको शॉर्टकट में फास्टली क्या कर देते हैं, बता देते हैं। सबसे फर्स्ट आपको यहाँ पर बताया जा रहा है कि परीक्षार्थी को अपना प्रवेश पत्र, प्रवेश द्वार तथा परीक्षा केंद्र के अंदर जो आपको दिखाना पड़ेगा। तो ये तो सब सिंपल बातें हैं कि गेट पर और अंदर में आपको दिखाना ही पड़ेगा। दूसरा क्या है, परीक्षार्थी को परीक्षा पर प्रारंभ के निर्धारित समय से कम से कम आधे घंटे पहले आने के लिए बोला जा रहा है। दस मिनट पहले ही गेट आपका जो है बंद हो जाएगा, ये बताया जा रहा है। तो आप तो एक घंटा पहले ही जा रहे हैं, तो आधा घंटा जाने से कोई ये है, है, है ही नहीं। आगे काफ़ी महत्वपूर्ण हम जानकारी देने वाले हैं। तीन नंबर क्या बोला जा रहा है कि परीक्षार्थी को परीक्षक है ना तथा वीक्षक द्वारा परीक्षा अवधि में दिए गए सारे निर्देश का क्या करना होगा, पालन करना होगा। मतलब आपके टीचर जो वहाँ कहेंगे, आपके हॉल में जो टीचर रहेंगे जो भी कहेंगे उसका पालन आपको करना पड़ेगा। तो ये भाई सब जानते ही हैं। अब कुछ महत्वपूर्ण जानकारी यहाँ पर आगे क्या है, चार नंबर में, यदि कोई परीक्षार्थी कदाचार करते हुए अगर पकड़े जाते हैं तो फिर उसको जो है कानूनी जो है कार्रवाई किया जाएगा। तो ये भाई जानते हैं किसी को ऐसा नहीं करना चाहिए और मैं ऐसा सलाह भी नहीं दूंगा आपको कि हाँ आप जो है कुछ ऐसा काम कीजिए। अब जो पाँच नंबर से जानकारी आता है बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण है, इसको आप पूरे सीरियसली रूप से समझने की कोशिश कीजिएगा। क्या बोला जा रहा है पाँच नंबर में? पाँच नंबर में बोला जा रहा है कि परीक्षार्थी को जो है निर्देश दिया जाता है कि परीक्षा केंद्र पर अपने साथ, अब याद रखिए कि क्या-क्या लेके जाना है, तो मैं यहाँ पर हल्का जूम करके दिखा देता हूँ। अपने साथ यहाँ पर आप देख सकते हैं I T I C E T 2021 का जो प्रवेश पत्र है वो पहला चीज़ क्या ले जाएंगे, आपका जो admit card है I T I वाला वो ले जाएंगे। दूसरा देख सकते हैं कि मैट्रिक का admit card, मैट्रिक का admit card या नहीं तो कोई I card है तो ले जा सकते हैं। तो I card में आपके पास क्या होगा, या तो आधार कार्ड होगा और कोई I card तो आपके पास होगा नहीं। अगर 18 वर्ष पूरा है तो वोटर आईडी होगा। तो अगर आपके पास आधार कार्ड है उस पर फोटो वोटो ठीक है तो वो ले जाइए, नहीं तो आप मैट्रिक का admit card ले जाइए, यही बेटर होगा, ठीक है ना। मैट्रिक का admit card और आधार कार्ड दोनों ले जाइए। तो पहला चीज़ आईटीआई का admit card, दूसरा चीज़ क्या ले जाना है, जो मैट्रिक का admit card है वो ले लीजिए, और तीसरा चीज़ आधार कार्ड ले लीजिए, काफ़ी ज़्यादा महत्व, फ़ायदे में आप रहेंगे। और चौथा मैं आपको बता देता हूँ, क्योंकि कई बार ना उसको फ़ोटो नहीं मैच करता रहता है तो बच्चे को समस्या में वो डालता है, तो दो आप पासपोर्ट साइज फ़ोटो भी ले जाइएगा, दो पासपोर्ट साइज फ़ोटो भी जेबी में रख लीजिए, क्या दिक्कत है। वहाँ पर ज़रूरी पड़ा तो क्योंकि हमने देखा है कि बहुत सारे बच्चों को ऐसा समस्या आता है कि अगर फ़ोटो नहीं मैच किया तो वो फ़ोटो मांग देते हैं, तो आप ले जाइए, ज़रूर ले जाइए। ये चार चीज़ आप जो है ज़रूर ले जाइए, ठीक है। इसके बाद क्या बोला जा रहा है कि ओ एम आर उत्तर पत्रक भरने के लिए जो है यहाँ पर आप क्लियरली जो है देख सकते हैं कि नीला या काला बॉल पॉइंट पेन ले जाएंगे। तो पेन तो भाई साहब आप ले ही जाइए, दो प्रकार का आप पेन ले जाइएगा, एक तो गोला घसने वाला जो मोटा वाला पेन होता है वो ले लीजिए, उसके बाद आप एक पतला वाला भी पेन ले लीजिए जहाँ पर आपको लिखना पड़ेगा, नाम लिखना पड़ेगा, जैसे रोल नंबर लिखना है, तो ये सब लिखने के लिए आप जो है काला ही वो भी लीजिएगा, और ये भी काला ही लीजिएगा, गोला घसने के लिए भी काला ही लेना है, ठीक है। इसके बाद यहाँ पर आपको क्या बोला जा रहा है, 500 ग्राम पारदर्शी पानी की बोतल, 500 एम एल वाला आप क्या कर सकते हैं, सॉरी 500 ग्राम वाला आप क्या करेंगे, पानी का बोतल ले जाएंगे, ठीक है, क्योंकि वहाँ पर पानी नहीं पिलाएगा, कोरोना का टाइम है, वो कोई रिस्क लेना नहीं चाहता है, वो पानी आपको नहीं पिलाएगा। तो आपको खुद 500 ग्राम का पानी का बोतल ले जाना है और 50 एम एल वाला हैंड सैनिटाइज़र का भी आप एक फाइल ले लेंगे, ठीक है ना। सैनिटाइज़र का ले जाना और मास्क, बिना मास्क का नहीं पहुंचना भाई साहब, मास्क तो ले जाएंगे ही ले जाएंगे, ठीक है। और ये सब ले जाना, देख सकते हैं कि क्या बोला गया है, आवश्यक है, इस सब के बिना हो सकता है तो आपको एंट्री नहीं भी दे सकता है। तो जो लिख दिया है admit card पर तो वो आप ज़रूर कीजिए, क्योंकि नियम के अनुसार चलना बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण होता है। अब आगे की चीज़ों को समझते हैं, यहाँ पर समझने की कोशिश करेंगे। छः नंबर में प्रत्येक परीक्षार्थी को ओ एम आर उत्तर पत्रक भरने के लिए जो है परीक्षा कक्ष में दी जाने वाले उत्तर पुस्तिका के है ना आवरण यानी कि पृष्ठ पर आप देख सकते हैं कि ओएमआर उत्तर पत्रक के दोनों ओर जो है छापे गए सभी निर्देश पूरी जो है सावधानी से पढ़ लेना। आपको मैं यहाँ पर एक सलाह देना चाहता हूँ सिक्स नंबर के अनुसार आपको याद रखिएगा कि सबसे पहले जैसे ही ओएमआर मिले और आपको जो है ओएमआर पहले दे दिया जाएगा, कॉपी दे दिया जाएगा, तो कॉपी ये क्वेश्चन दिया जाएगा, तो क्वेश्चन तो जल्दी नहीं खोलने देगा, लेकिन ओएमआर खोल करके आप पढ़ सकते हैं। तो ओएमआर का दोनों साइड जो है अच्छा से एक बार आप निर्देश जो भी दिया गया होगा उस पर पढ़ लीजिएगा कि क्या-क्या निर्देश दिया गया है, ठीक है। इसके बाद जो है आप यहाँ पर काफ़ी महत्वपूर्ण जानकारी देने वाले हैं, तो हो सकता है कि दो मिनट वीडियो बड़ा हो जाए, लेकिन जानकारी बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण होने वाला है, ठीक है ना। तो आप जो है दोनों साइड पढ़ लीजिएगा ज़्यादा बेटर एक्सपीरियंस के लिए। सात नंबर में क्या बताया जा रहा है कि परीक्षार्थी को उत्तर पत्रक के पार्ट टू पर कहीं भी किसी भी प्रकार का चिन्ह नहीं बना, चिन्ह बनाना वर्जित है। जो आपका आंसर शीट होगा, जो आपका ओ एम आर होगा, उसका जो पार्ट टू होगा उस पर कहीं भी पॉइंट या फिर कुछ भी मत घसीएगा, नहीं तो आपका कॉपी रद्द हो सकता है, ठीक है ना। नहीं तो देख सकते हैं कि उन्हें अयोग्य मान, आ, मान लिया जाएगा, कुछ भी आपको चिन्ह उन्ह नहीं बनाना है, ठीक है। इसके बाद काफ़ी महत्वपूर्ण चीज़ क्या है, इस प्रवेश पत्र को काउंसलिंग इंटरव्यू के समय दिखाने, दिखाने के लिए सुरक्षित रखना वांछित है। जो आप admit card ले जाएंगे और उस admit card पर वहाँ टीचर सिग्नेचर करेंगे, आगे उस पर हम बात करने वाले हैं। आपका जो admit card होगा जिससे आप एग्ज़ाम दिए हैं वो ज़रूर रखिएगा जब तक एडमिशन न हो जाए, क्योंकि काउंसलिंग के टाइम में और इंटरव्यू देख सकते हैं पूरे क्लियर रूप में यहाँ पर लिखा गया है कि काउंसलिंग और इंटरव्यू के टाइम में आपको वो admit card दिखाना पड़ेगा, ठीक है। नौ नंबर में सिंपल सी चीज़ है कि कैलकुलेटर, मोबाइल और एटीएम, भाई बोल दिया है कि एटीएम भी नहीं ले जाना है क्योंकि वहाँ पे मशीन से चेक करता है। देख लीजिए यहाँ पर कहिएगा कि सर झूठ बोल रहे हैं, तो देख लीजिए एटीएम भी नहीं ले जाना है, ठीक है ना। तो हो सके तो रुपया ले लीजिएगा, पैसा उसा ले लीजिएगा, एटीएम अगर ना हो तो नहीं ले जाइएगा, अगर हो जाए तो भाई ले जाइए, क्या दिक्कत है, ठीक है। वहाँ पर लेकिन समस्या कर सकता है, ठीक है। और सबसे महत्वपूर्ण दस नंबर जो चीज़ें हैं वो क्या है, परीक्षार्थी को भाई मास्क पहन के आना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। बिना मास्क का आप नहीं जाएगा तो ये तो सम, समझते ही हैं, अब तो जनरल हो चुका है ये बात हम लोगों के लिए। अगला महत्वपूर्ण जानकारी भाई क्या है कि प्रत्येक परीक्षार्थी को परीक्षा कक्ष में वीक्षक के सामने निर्धारित स्थान पर हिंदी और अंग्रेजी में हस्ताक्षर करना आवश्यक है। सही बात है, और ये बात आप लोग अभी मत कर लीजिएगा घर पर, ठीक है ना। घर पे आपको नहीं करना है। देख लीजिए मैं यहाँ पर दिखा ही देता हूँ कि हाँ क्या है और नहीं है। admit card में यहाँ पर आप देखेंगे तो आपका डेट लिखा है, टाइम लिखा है और जो भी है सो ये दिखा गया है। यहाँ पर आपको बड़े अक्षर में हस्ताक्षर करना अंग्रेजी में, और यहाँ पर देख सकते हैं कि परीक्षार्थी का हस्ताक्षर हिंदी में, तो इसमें आपका सिग्नेचर होगा, यहाँ भी आपका हिंदी में सिग्नेचर होगा। तो ये सिग्नेचर घर पर मत कर लीजिएगा, एग्जाम हॉल में जब टीचर बोलेंगे तब कीजिएगा, ठीक है। और ये वाला काम मैं आपको यहाँ पर बता रहा हूँ, तो इसको यहाँ पर समझ लीजिए कि क्या है नहीं है, ठीक है। यहाँ पर आप समझने की कोशिश करेंगे, ये वाला जो चीज़ है यहाँ पर आपके परीक्षार्थी के जो है हस्ता, ये आपके टीचर के जो आपके हॉल में होंगे जो टीचर, उसका सिग्नेचर होना ज़रूरी है, क्योंकि काउंसलिंग या फिर इंटरव्यू के टाइम में आपका जब admit card जमा होगा तो देखा जाएगा कि आपका यहाँ पर सिग्नेचर है कि नहीं। नहीं सिग्नेचर है तो समस्या करेगा। तो इसीलिए आपके क्लास में जो भी टीचर होंगे तो उसको क्या कीजिएगा, ये दिखाई, आ, इस पर सिग्नेचर जरूर करवा लीजिएगा। परीक्षा, परीक्षा कक्ष के वीक्षक का हस्ताक्षर जो भी टीचर होंगे उससे जरूर आप जो है करवा लीजिएगा, ठीक है। बात करें आगे, आ, अगले पॉइंट में आपको क्या समझाने की कोशिश किया गया है, तो जो है यहाँ पर देख लीजिए, एक महत्वपूर्ण चीज़ मैं आपको बता देता हूँ, उसको याद रखिएगा। ग्यारह नंबर में आपको बोला है कि प्रत्येक परीक्षार्थी जो है सिग्नेचर वाला तो बता ही दिए। अब देखिए, एक तो आपको मिलेगा क्वेश्चन, क्या मिलेगा क्वेश्चन, जो कि दस पंद्रह पेज का होगा। इसके बाद होगा O M R, O M R होगा, ठीक है। तो क्वेश्चन पर जो क्वेश्चन नंबर होगा वो देख लीजिएगा, ओ एम आर का जो नंबर होगा वो देख लीजिएगा, दोनों एक जैसा होना चाहिए। जो नंबर क्वेश्चन के ऊपर है वही नंबर ओ एम आर के ऊपर होना चाहिए। अगर ये दोनों नंबर मैच नहीं कर रहा है तो आप अपने टीचर को बोलिएगा कि सर मैच नहीं कर रहा है, ठीक है, तो वो समस्या का समाधान करेंगे। तो ऐसा होना बहुत ही ज़्यादा जरूरी है, जो कि आपको यहाँ पर ग्यारह नंबर में समझा रहा है कि भाई साहब वही करना है, ठीक है, सॉरी बारह नंबर में। तो देख सकते हैं कि ओ एम आर सीट और बुकलेट नंबर जो है देख सकते हैं समान होना चाहिए, समान मतलब एक जैसा होना चाहिए, नहीं तो फिर आपको समस्या में वो डालेगा, ठीक है। तो आप देख सकते हैं, अगर तेरह नंबर में क्या समझाया गया है कि अगर आपके admit card में कोई भी समस्या है, प्रवेश पत्र में कोई भी दिक्कत है, कोई भी त्रुटि हो गया है, तो आप इकतीस तारीख तक ठीक करवा सकते थे। तो हमने आपको बता भी दिया इसके बारे में कि कैसे ठीक करवाना है। अगर करवा लिया आप तो ठीक, नहीं तो कोई यहाँ पर जो है अब इकतीस तारीख के बाद नहीं होने वाला है। इसके बाद कोरोना से संबंधित कुछ गाइडलाइन दिया गया है, जो हमने आपको बता ही दिया कि भाई साहब सोशल डिस्टेंसिंग का पालन करना है, पाँच पचास एम एल का आपको जो है सैनिटाइज़र लेके जाना है, अब पानी का बोतल आप ले जाएंगे जो कि ट्रांसपेरेंट होगा, और बाकी सब कुछ जो है आप जानते ही। इसके बाद और कुछ ज़्यादा ये करना है नहीं। आपका टेम्परेचर चेक किया जाएगा सैंतीस डिग्री सेल्सियस या फिर निन्यानवे दशमलव चालीस से अगर ज़्यादा होगा तो फिर आपको क्या करेगा, एग्ज़ाम हॉल में साइड में बैठा करके एग्ज़ाम देने के लिए बोलेगा, और कुछ भी नहीं है, कोरोना से संबंधित ज़्यादा ये नहीं है। तो हम आशा करते हैं कि आज जो भी जानकारी हमने आपको दिया है आपको समझ में आया होगा। जिन लोगों को समझ में नहीं आया तो फिर से आप वीडियो को एक बार देख लीजिए और जितना हमने बताया है उसका पालन जरूर कीजिए। मिलेंगे हम लोग अगले वीडियो में, तब तक अपना ख्याल रखिए और LGR study देखते रहिए और इस वीडियो को अधिक से अधिक शेयर कर दीजिए। Thank you so much.